नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel and thank you so much for subscribing and liking and viewing the videos. आज के इस वीडियो में हम एक बड़े इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे और ये बड़ा ही प्रेवलेंट भी है और सब्जेक्ट है टॉक्सिक फेमिनिन्स। टॉक्सिक फेमिनिन्स को बहुत से लोग ट्विन फ्लेम वर्ल्ड में, ट्विन फ्लेम यूनिवर्स में झेलते हैं, उनसे मिलते हैं, इंटरेक्शन करते हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं उनसे। लेकिन एक पॉइंट ऐसा आ जाता है उसके बाद जब उन्हें रियलाइज़ हो जाता है कि ये जो टॉक्सिक फेमिनिन्स हैं इनके अंदर दम बिल्कुल नहीं होता, ये सिर्फ बाहर बाहर की हवाइयाँ मारते हैं, दिखावे करते हैं बड़े बड़े। टॉक्सिक फेमिनिन्स वो होती हैं जो फेमिनिन एनर्जी में तो होती हैं, लेकिन जो उनकी एनर्जी होती है वो डिस्टॉर्टेड होती है। उनकी एनर्जी डार्क होती है बहुत ज़्यादा, लेकिन एक पॉजिटिव वे में डार्क नहीं होती है, एक ईवल वे में डार्क होती है, एक कनिंग वे में डार्क होती है। इनको सिर्फ अपने आप से लेना देना होता है और अपनी सोशल और पब्लिक इमेज पे ही ये दिन रात ध्यान देती हैं और दिन रात यही सोचती रहती है कि मैं कैसी दिखती हूँ, मैं कैसी लगती हूँ, मेरे बारे में लोग क्या सोचते हैं, और अपनी इमेज को बढ़ाने के लिए ना जाने कितने पापड़ बेलती हैं, ना जाने कितने ताम झाम करती हैं दिन रात, कितना टाइम वेस्ट करती हैं। इनको एक और शब्द से नवाजा गया है और वो है कार्मिक। पॉपुलरली इन्हें कार्मिक कहा जाता है। और ट्विन फ्लेम कम्युनिटी में ऐसा भी होता है कि बहुत से लोगों के इन्होंने घर तोड़े होते हैं, बहुत से लोगों की प्रॉब्लम्स क्रिएट करी होती है इन्होंने। ये अटेंशन सीकर्स होती हैं, तो ये बहुत ज़्यादा ऐसी ऐसी हरकतें करती हैं कि भाई लोगों का ध्यान बस मुझ पे ही रहे। अब भले ही लोग इनसे इरिटेट होकर इन पे ध्यान दे रहे हों, या ये लोगों को तंग कर रही हों, या ये बेफालतू का टाइम पास कर रही हों, बट इन्हें कुछ ना कुछ करना होता है, क्योंकि इनके पास कोई जेन्युइन काम कभी नहीं होता। प्रोफेशनली भी, करियर में भी इनके पास जेन्युइनली कोई काम नहीं होता। इनका बस एक ही काम होता है कि इधर उधर क्या हो रहा है, गॉसिप करना, बेकार की बातें करना, लोगों को लड़ाना, हर जगह आग फैलाना, ये इनके काम होते हैं। तो टॉक्सिक फेमिनिन्स से आप कैसे बच सकते हैं या आपको बचना क्यों है इनसे? पहली बात तो कभी भी आप असेंशन जर्नी में अगर होंगे ना और आपकी लाइफ में कुछ भी आएगा, कुछ भी दिया जाएगा आपको, ऊपर वाला आपको कोई भी चीज़ देगा, चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो, कोई बुरा एक्सपीरियंस हो या अच्छा एक्सपीरियंस हो, उस एक्सपीरियंस से ना आपको लड़ना है, ना उस एक्सपीरियंस से आपको भागना है। आपको तो बस उस एक्सपीरियंस की आंखों में आंखें डाल के देखना है, उसे समझने की कोशिश करनी है कि भाई ये सिचुएशन मेरी ज़िंदगी में क्यों आई। तो अगर आपकी जर्नी में कोई कार्मिक आ जाती है जो आपकी लाइफ में बेकार का ड्रामा फैला देती है, बेकार का गंद फैला देती है। जब कभी आप स्कूल में रहे हो तो आपके साथ ये हुआ होगा या आपने अपने किसी और स्टूडेंट के साथ ये होते हुए देखा होगा कि कोई ना कोई एक आधी टीचर ऐसी होती थी जो घर से आती थी टीचर के रूप में ऑब्वियसली पढ़ाने के लिए, और जैसे ही क्लासरूम घुसती थी तो किसी भी बच्चे को पकड़ के दो तीन थप्पड़ जड़ देती थी, ऐसे ही, बस उसका मन खराब है या उसका मूड ऑफ है या उसका पति उसे इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा या उसकी सास से लड़ाई हो गई है या कोई और रीज़न हो सकता है, उसका लवर उसको घास नहीं डाल रहा उस दिन, या उसका ट्रैफिक सिग्नल में कुछ प्रॉब्लम हो गया है, या उसकी कोई गाड़ी में इशू आ गया है, मतलब कोई भी पर्सनल इशू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन वो जब बच्चों को देखती है, एक इनोसेंट मासूम पॉजिटिव बच्चे को देखती है, तो उसको लगता है कि यार मैं इस बच्चे को टॉर्चर करूंगी। अब इसमें एज ग्रुप का भी कोई लेना देना नहीं है। काफ़ी बड़ी उम्र की औरतें भी टॉक्सिक एनर्जीज़ में होती हैं और काफ़ी यंग और जवान लड़कियां भी टॉक्सिक एनर्जीज़ में होती हैं, मिडिल एज, हर एज ग्रुप की औरतें, इनमें डिविनिटी दूर दूर तक नहीं होती है। तो जब ये किसी भी मासूम प्राणी को देखती हैं, फिर वो चाहे कोई जानवर हो, फिर चाहे कोई बच्चा हो, चाहे कोई औरत हो, चाहे कोई बुजुर्ग हो, जो भी टॉक्सिक फेमिनिन को देख के लगता है कि यार इसमें पॉजिटिव एनर्जी है, उसको उससे हमेशा इरिटेशन होती है। उसको लगता है कि मैं कुछ तो ऐसा करूं कि मैं इसकी ज़िंदगी में जहर घोलूं, कुछ तो ऐसा करूं। कोई भी हो सकती है, वो पारो भी हो सकती है, वो चंद्रमुखी भी हो सकती है। चंद्रमुखी हो या पारो, की फ़र्क पैंदा है यारो। आपको ये देखना है कि आपकी लाइफ में टॉक्सिक फेमिनिन का क्या रोल है। कहीं ना कहीं टॉक्सिक फेमिनिन असेंशन जर्नी में बहुत मदद करती है। इसका एक और एग्जाम्पल मुझे एक स्कूल टीचर से याद आ रहा है। हमारी भी एक स्कूल टीचर हुआ करती थी, क्लास टीचर हुआ करती थी। जब भी पेरेंट टीचर्स मीटिंग होती थी सैटरडे को, सेकेंड सैटरडे को, तो सारे बच्चे ऑब्वियसली अपने माता पिता को लेकर आते थे। तो उस टाइम पे वो टीचर जो थी वो बच्चों को इतना प्यार करती थी, एक एक बच्चे को गोद में बिठाती थी, माँ बाप के सामने ख़ास तौर से, जब तक पेरेंट्स सामने हैं तो उनको किस करना, उनको हग करना, उनको कहना आए मेरा बच्चा आ गया, हाय मेरा ये आ गया, माय बटर कुकी, माय सोना, my this, my that, जो भी हर तरह की मीठी मीठी लारे लप्पे वो लगाएंगी। और पेरेंट्स इतने खुश हो जाएंगे कि वाह भैया क्या किस्मत खुली, क्या टीचर मिली है। और अगले ही दिन मंडे जैसे ही आएगा, मतलब सैटरडे के बाद संडे आता है, फिर मंडे आएगा, तो मतलब वीकेंड के बाद, नॉट अगले दिन, तो जब आएगा वो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, वो जब भी क्लासरूम आएगी तो बच्चा तो इसी होप में बैठा है कि यार इस टीचर ने तो मुझे इतनी किसियाँ करी, किसेस करी, किसियाँ is like Hindi Punjabi version, तो इतनी किसेस करी, मुझे इतना हक किया, मेरे माता पिता के सामने मुझे इतना तारीफ़ करी मेरी, मेरे को गले से लगाया, तो अब ये टीचर तो मेरे को बहुत प्यार करती है। तो बच्चा उस प्यार भरी नज़र से वापस टीचर के पास जाता है, लेकिन टीचर के पास सिर्फ एक थप्पड़ होता है प्यार के बदले। टॉक्सिक फेमिनिन्स के केस में आप ये कह सकते हो कि थप्पड़ से डर नहीं लगता, प्यार से डर लगता है, क्योंकि इनके थप्पड़ से भी ज़्यादा इनका जो प्यार होता है वो जहरीला होता है, बहुत जहरीला। अगर ये आपसे मीठी मीठी बातें कर रही हैं, अगर ये आपसे बहुत स्वीट है, तो आप समझ जाइए कि इनका कोई ना कोई मोटिव है आपसे प्यार से बात करने के लिए। ये किसी भी दिन किसी भी समय गधे को बाप बना सकती हैं और किसी भी दिन बाप को गधा बना सकती हैं। इनसे कुछ भी आप एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कभी भी।
और ख़ास तौर से अगर ये आपकी लाइफ में आ गई है तो बेस्ट है कि इन पे आप ध्यान ही मत दो, क्योंकि ये जो भी ऊट पटांग की हरकतें करती रहती हैं इधर उधर घूमते फिरते, एक वर्ड है इंग्लिश में जेलेसी, एनवी। तो जेलेसी और एनवीएस जो होती हैं, एनवीनेस की जो एनर्जी होती है, ये इनमें बहुत ज़्यादा होती है। टॉक्सिक फेमिनिन्स हर किसी से जलती है, कोई भी लड़की हो सकती है, कोई भी औरत हो सकती है, किसी की सुंदरता से जल सकती हैं वो, किसी के पैसों से जल सकती है, किसी के करियर से जल सकती है, किसी के पति से जल सकती है, किसी के फैमिली मेम्बर से जल सकती है। उनको कोई रीज़न नहीं चाहिए जलने के लिए, वो बस जलती रहती हैं, जलती रहती हैं। उनका दिन रात काम है जलना, तड़पना, अकेले बैठ के अपने आप में इमेजिनरी कॉन्वर्सेशंस करना, अकेले बैठ के इसको उसको, इसका ये हो जाए उसका वो हो जाए, इस तरह की बातें सोचना, और दिन रात ये प्लानिंग बनाना कि कैसे कैसे मैं अपनी इमेज को और बड़ा करूं, और बड़ा करूं। तो इनमें नार्सिसिज्म भी बहुत ज़्यादा होता है, सेल्फिशनेस भी बहुत ज़्यादा होती है। सेल्फिश नहीं होती अगर तो क्यों किसी और का घर ख़राब करती, सेल्फिश नहीं होती अगर तो क्यों किसी के पीछे जाती। अगर वाकई में काम होता इनके पास, कोई ढंग का काम होता तो क्यों क्यों अपना टाइम वेस्ट करती हैं। तो अगर आपकी रिलेशनशिप में या आपकी लाइफ में या आपके ऑफिस में, आपके आगे पीछे कहीं भी आपको टॉक्सिक फेमिनिन्स मिले तो समझ जाइए कि ऊपर वाले की आप पे कृपा हो रही है, क्योंकि अब आप अपनी आध्यात्मिकता में और आगे बढ़ने वाले हो, आपको बहुत रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं। सिर्फ इतना ही आपको करना है कि इनकी किसी भी बात को ध्यान नहीं देना, इनके जितने भी नाटक हैं इनको बस दूर से इंजॉय करना है, एंटरटेन होना है इनसे। ये केवल लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए अच्छी हैं। अब देखिए जो ये एंटरटेनमेंट वर्ल्ड है इसमें भी बहुत सारी टॉक्सिक फेमिनिन्स होती हैं। वो नेम और फेम पाने के चक्कर में, रिकग्निशन पाने के चक्कर में कुछ भी कर सकती हैं, कुछ भी, किसी भी लेवल तक गिर सकती हैं। और हो सकता है कुछ समय तक तो उनको लोग पसंद भी करें, उनके भी फैंस होएं, उनके भी ऊपर भी सीटियाँ बजें, उनके ऊपर भी नोटों की बारिश होए, लेकिन हर किसी की एक एक्सपायरी डेट होती है, कभी ना कभी इनका समय आता है और ये एक दिए की तरह जिसका तेल ख़त्म हो जाता है बुझ जाती हैं। तेल ख़त्म नहीं होगा तो धागा ख़त्म हो जाएगा, बट टाइम तो आएगा, बुझना तो है ही, ठीक है। तो अब प्रॉब्लम कहाँ पर आती है? प्रॉब्लम यहाँ पर आती है कि जब हमको कोई नार्सिसिस्टिक एडल्ट्स रेज करते हैं, जो कि हमारे आसपास बहुत हैं, जिनको सोसाइटी की बड़ी चिंता होती है या जिनको इस बात की बहुत ज़्यादा चिंता होती है कि लोग क्या कहेंगे हमारे बारे में, लोग क्या कहेंगे अगर हमने ऐसा कर दिया या अगर हमने वैसा कर दिया। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में तो आपको पता ही है बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी असेंशनर के लिए जो भी आध्यात्मिकता के रास्ते पे चल चुका है, क्योंकि ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है, ये एक साइंटिफिक जर्नी है, इसमें तो आपको अपने अंदर ही जाना पड़ेगा। तो अगर आपकी लाइफ में कोई भी आता है इस तरह से आपको परेशान करता है, आपकी लाइफ में, आपकी हैप्पीनेस में, कोई भी इशू क्रिएट करता है तो आपको बहुत पेशेंस के साथ रहना है। पेशेंस इतनी पावरफुल चीज़ है, पेशेंस प्यार का दूसरा नाम है। और पेशेंस का मतलब ये भी है कि आप ऊपर वाले पे बहुत भरोसा करते हो। आपको ये पता है कि कोई कितना भी यहाँ पे नाटक कर ले, कोई कितना भी ड्रामा कर ले, होना वही है जो ऊपर वाले की मर्ज़ी है, क्योंकि ऊपर वाले की मर्ज़ी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता। तो हो सकता है कि ये भी जो इतना हिल हिल के डिस्को कर रही हैं आपके आगे पीछे, इसके पीछे भी ऊपर वाले की मर्ज़ी है, ठीक है। तो करने दीजिए कार्मिक्स को, जो करती है करने दीजिए, और जितना टाइम करना है करने दीजिए उतने टाइम। हाँ, आपको एक चीज़ करनी है कि आपको अपने काम पे ध्यान देना है, क्योंकि आपके पास काम है जो काम टॉक्सिक फेमिनिन्स के पास नहीं होता या कार्मिक के पास नहीं होता, क्योंकि भगवान उनको उस लायक ही नहीं समझते। भगवान को पता है इन्होंने कुछ करना वरना नहीं है, ये सिर्फ अपनी मस्ती काटने आए हैं और मस्ती काट के चले जाएंगे, और फिर जब इनका मरने का समय आएगा तो ये हद से ज़्यादा रिलीजियस हो जाएंगी और भगवान भगवान करेंगी, क्योंकि इतने साल इन्होंने मस्ती करी, इतना टाइम वेस्ट इन्होंने किया है, ऊपर वाले को कभी याद ही नहीं किया होगा, और अगर किया भी होगा तो सिर्फ दिखावे के लिए किया होगा, इधर उधर शो ऑफ करने के लिए। और कहीं तो ऐसी भी होती हैं जो ऊपर वाले का नाम लेके भी अपनी इमेज बनाती हैं, पब्लिसिटी करती हैं, ऐसे दिखावा करती हैं कि जैसे बस मंदिर के दरवाजे यही खोलती हैं रोज़, और यही उसकी सफाई करती है, यही उस पर रोज़ झाड़ू पोछा करती है, यही सारे काम करती है, यही लोगों को प्रसाद बना के देती हैं, मतलब ईच एंड एवरी टास्क जो भी होता है, रिलीजियस रिचुअल सारे यही करती हैं। लेकिन इन्होंने कभी ना वेद पढ़े होंगे, ना उपनिषद पढ़े होंगे, ना इन्होंने कभी दिल से रामायण पढ़ी होगी, ना इन्होंने कभी गीता को समझा होगा, क्योंकि अगर समझते तो फिर ये टॉक्सिक होते ही नहीं। टॉक्सिसिटी एक ऐसी चीज़ है जो बहुत लोगों के अंदर है, ये कोई जजमेंट वाली बात नहीं है, क्योंकि हमारे पास भी जब स्टूडेंट्स आते हैं, थेरेपी में लोग आते हैं, तो उनकी कुछ क्वालिटीज़ तो बहुत अच्छी होती है, बहुत ग्रेट होती है, लेकिन कुछ क्वालिटीज़ उनकी बड़ी टॉक्सिक होती हैं, जिसकी वजह से वो खुद ही परेशान होते हैं। वो खुद ही कहते हैं कि मैं इस टॉक्सिक एनर्जी से परेशान हूँ, मैं इन बैड हैबिट से परेशान हूँ। तो ऐसे लोग तो ठीक हो सकते हैं और डिवाइन एनर्जीज में जा सकते हैं, लेकिन जिनके अंदर नार्सिसिज्म ज़्यादा होता है, नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर होता है या नार्सिसिज्म के एलिमेंट्स बहुत स्ट्रांग होते हैं, वो कभी खुद को गलत ही नहीं समझती। उनकी नज़र में वो महान होती हैं, उनकी नज़र में वो पता नहीं क्या होती हैं, उनका तो बस एक एक ही चीज़ बची है कि आप उनका पुतला लगा दीजिए कहीं पे, किसी रोड वोड पे, किसी चौराहे पे, तो वो अपने आप को इतना महान समझती हैं। वो खुद को किसी भी शहीद से, किसी रेवोल्यूशनरी से, किसी साइंटिस्ट से, किसी जेन्युइन किसी जेन्युइन व्यक्ति से जिसने वाकई में कुछ काम किया, उससे कम नहीं समझती हैं, किसी एक्ट्रेस से कम नहीं समझती हैं। उनको लगता है कि वो इतनी सुंदर है, फिर भले ही उन्होंने कम से कम 20-30 किलो मेकअप लगा रखा हो अपने मुंह पे और उस मेकअप की बदौलत उनकी शक्ल देखने लायक हुई हो, लेकिन वो खुद को बहुत खूबसूरत समझती है फिज़िकली।
जो ब्यूटी होती है वो इंटरनल होती है। अगर आप इंटरनली खूबसूरत होंगे तो आपको बाहर की चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब प्रेजेंटेबल होना भी ज़रूरी है। अब इसका मतलब ये तो नहीं कि आप बैगर बन के निकल जाओगे कहीं। इंटरनल ब्यूटी तो है, लेकिन प्रेजेंटेबल भी होना, अपना ध्यान भी रखना है, फिर वो सेल्फ केयर और सेल्फ लव में आ जाता है। लेकिन अगर आप सारा दिन बस यही करती रहती हैं और कोई काम ही नहीं करती हैं, कपड़े, डिज़ाइनर बैग्स, गुची, प्राडा, ये वो, ये वाला लेबल, ये वाला डिज़ाइनर, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, इसकी साड़ी खरीदनी है, इसका ड्रेस खरीदना है, इनकी सारी तनख्वाह, इनके सारे पैसे सिर्फ इन्हीं चीज़ों में खर्च होते हैं, क्योंकि इनके लिए दूसरे लोगों का ठप्पा, दूसरे लोगों का जो स्टैम्प होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। जो डिवाइन फेमिनिन होती है उसको किसी के स्टैम्प की, किसी के ठप्पे की ज़रूरत नहीं होती है। वो गीदड़ों की तरह कभी गैंग बना के नहीं घूमती। टॉक्सिक फेमिनिन्स को कभी भी आप अकेले नहीं देखेंगे, ये हमेशा एक ग्रुप में रहती हैं। जैसे मीन गर्ल्स मूवी में दिखाया था, जिसमें लिंडसे लोहान हीरोइन थी, एक्ट्रेस थी मेन, और जो ऑपोजिट कैरेक्टर, जो मीन गर्ल्स की जो लीडर थी, उसका जो कैरेक्टर प्ले किया था रेजिना स्पेक्टर नाम था, या स्केप्टर था या स्पेक्टर था, दोनों में से कुछ एक था, but first name was Regina. तो उसमें इस चीज़ को बहुत अच्छे से दिखाया और कॉलेज सिनेरियो में दिखाया कि कैसे कॉलेज में एक एकेडमिकली स्ट्रॉन्ग, एक बहुत इंटेलिजेंट, मैथमेटिक्स में अच्छी, पढ़ाई लिखाई में अच्छी, नेचर को समझने वाली, you know कुदरत में रही हुई लड़की, एनिमल्स के साथ रही हुई लड़की, उसके माता पिता भी बहुत अच्छे होते हैं। वो जब कॉलेज जाती है तो कॉलेज में फिट इन होने के लिए उसको इन मीन गर्ल्स के साथ दोस्ती करनी पड़ती है, जो कि आप टॉक्सिक फेमिनिन की कैटेगरी में डालोगे। उनको इस बात से प्रॉब्लम होती है कि जो कॉलेज का सबसे हैंडसम और इंटेलिजेंट लड़का होता है उसको जो हमारी एक्ट्रेस है वो पसंद आ जाती है, ठीक है। तो फिर ये जो मीन गर्ल्स की जो लीडर होती है उसको बहुत गुस्सा आता है, उसको बहुत जलन होती है, बहुत एनवियसनेस होती है। तो ये बात रेजीना से बर्दाश्त नहीं होती और वो हाथ धो के, नहा धो के, साबुन पानी लगा के उसके पीछे पड़ जाती है। बॉलीवुड की मूवीज़ में भी ऐसी कैरेक्टर्स दिखाई जाती हैं वैम्प के रूप में, और हिंदी टीवी सीरियल्स में जो आप कैरेक्टर्स देखते हो एक नेगेटिव सास का और एक नेगेटिव देवरानी का, या जैसे कुमोलिका टाइप की कैरेक्टर हो गई कोई, तो आप देखिए इसमें प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स ने बड़ा अच्छे से रिसर्च किया है। आप देखिए कुमोलिका का पूरा मेकअप, you know उसकी बाल, उसके हाव भाव, उसकी पहनने का, साड़ी पहनने का तरीका, उसका बोलने का तरीका, उसका वो निकाह करने का तरीका, ये सब सारी चीज़ें थी उस कैरेक्टर में दिखाई थी। ये सब टॉक्सिक फेमिनिन्स के कैरेक्टर हैं। लेकिन ऐसे टॉक्सिक फेमिनिन्स के कैरेक्टर हर जगह पे हैं, हर फैमिली में है, हर मोहल्ले में है, हर ऑफिस में है, हर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में है, टेलीविज़न वर्ल्ड में है, मीडिया इंडस्ट्री में है। और इनकी अपोजिंग एनर्जी है Divine feminine. Actually divine feminine को आप अपोजिंग भी नहीं कहोगे। डिवाइन फेमिनिन्स वो होती हैं जो हील्ड एनर्जीज में होती हैं। कभी ना कभी किसी ना किसी समय उनके अंदर भी शायद टॉक्सिसिटी रही होगी, लेकिन उन्होंने उस टॉक्सिसिटी को रिकॉग्नाइज किया, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि हाँ मेरे अंदर भी कुछ टॉक्सिसिटी है, क्योंकि जनरेशनल और एंसेस्ट्रल कर्सेस के द्वारा भी आपके अंदर ये टॉक्सिक एलिमेंट्स आ सकते हैं किसी ना किसी छोटे या बड़ी मात्रा में। उसके अलावा सोसाइटल फ्लॉज होते हैं, जैसे कि एक कुप्रथा चलती आ रही है कि बेटा और बेटी में बेटे को ज़्यादा प्यार मिलेगा, बेटी को कम मिलेगा, बेटी तो पराया धन होती है, बेटा नहीं होता। तो जब कोई लड़की छोटी होती है और उसके घर में उसको उसकी जो माँ होती है या उसकी दादी होती है, कोई भी होती, नानी होती है, वो उसको उसके भाई से कम प्यार करती है। तो बचपन में तो उसको बहुत दुख होता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है, क्यों मुझे इस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है, अलग तरीके से ट्रीट किया जा रहा है, मेरे भाई को तो हर चीज़ अच्छी मिलती है, नहीं मिलती है, महंगी मिलती है, भाई मेरा प्राइवेट स्कूल में जा सकता है, मैं गवर्नमेंट स्कूल में जा रही हूँ, या कोई भी ऐसी चीज़ जो उसको लगती है कि खाने पीने में भी हर चीज़ में भाई को हमेशा कहा जाता है कि इसको दूध मक्खन ज़्यादा दो, ये तो लड़का है, इसको स्ट्रॉन्ग बनना है, उसको कम दिया जा रहा है क्योंकि वो लड़की है। तो अब जब ये बच्ची बड़ी होती है तो उसके अंदर आप सोचेंगे कि शायद वो उल्टा करेगी जब वो बड़ी होगी, जब वो माँ बनेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। वो टॉक्सिसिटी जो उसने खुद के अंदर पाई होती है या खुद को उसको मिली होती है रियासत में या फैमिली के थ्रू लेगेसी में, वही वो अपनी औलाद को देती है। जब वो बड़ी होती है, जब वो माँ बनती है, तो फिर वो अपने बेटी और बेटे में फ़र्क करती है। या फिर ऐसी होती है, कुछ नार्सिसिस्टिक मदर होती है, उनको बचपन से ये सिखाया जाता है कि जिसके पास पैसा है उसके पीछे जाओ, मतलब जिसके पास कुछ शोबाजी की चीज़ें हैं, पैसा है, ज्वेलरी है, जो भी है, गहने हैं, बड़ी बड़ी कार्स हैं, उनके पीछे जाओ। तो वो जब जवान होती हैं तो वो ऐसे ही आदमियों के पीछे पड़ती हैं जिनके पास पैसा होता है, उनको इग्नोर कर देती हैं जो अच्छे होते होंगे शायद, जिनका मन अच्छा होता होगा, क्योंकि उनको मन वन से कोई लेना देना नहीं, उनको सिखाया गया, उनको ये पट्टी पढ़ाई गई है। अब मान लीजिए उस औरत ने, अब बड़े होके उस औरत ने दो या तीन बच्चों को जन्म दिया, चार पांच जितनों को भी जन्म दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो जिन जिन के पास ज़्यादा पैसे होंगे उन उनको वो ज़्यादा फेवर करेंगी, जिन जिन के पास नहीं होंगे, जो थोड़े आध्यात्मिक होंगे, थोड़े स्पिरिचुअल होंगे, थोड़े काइंड होंगे, उनसे वो बात नहीं करेगी, वो बात भी करेगी तो कम करेगी। फेवरिज्म ज़्यादा उसको मिलेगी जो ज़्यादा पैसे कमाता है या कमाती है। इसका बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है कार्दाशियंस का जो शो आता है, उसमें आप देखिए क्रिस जेनर जो सबकी माँ है, जो मॉमेजर है, वो हर थोड़े थोड़े सालों में अपनी फेवरेट चाइल्ड बदलती है। सबसे पहले उसकी सबसे बड़ी बेटी फेवरेट चाइल्ड थी क्योंकि वो जल्दी फेमस हो गई। फिर जब उसकी बेटी किम कार्दाशियन फेमस हुई तो फिर उसने उसके साथ घूमना शुरू कर दिया। फिर फाइनली जब काइली जेनर फेमस हुई सबसे ज़्यादा तो वो उसके पीछे घूमने लग गई। तो जो भी, और उस घर में आप देखिए उनकी फैमिली की स्टोरी ऐसी है कि वहाँ पे कोई भी आदमी ज़्यादा दिनों तक टिकता नहीं है। जब भी कोई आदमी वहाँ से जाता है तो उसको कहते हैं कि कर्स लग गया है, क्योंकि उसके बाद उसका करियर बढ़ता नहीं है। खुद भी क्रिस जेनर ने दो दो शादियाँ की थी बहुत अमीर लोगों से, और अपने ही पति के पैसों से वो अपने बॉयफ्रेंड पे खर्चा करती थी। और ये सारी बातें वो ओपनली बताती हैं मीडिया में, अपने शो में हंस हंस के ठा के ले लेके कि भाई मैं तो कितनी अच्छी प्लेयर थी। तो उनके लिए ये कोई नेगेटिव बात नहीं है। जबकि आप देख सकते हैं कि पूरी फैमिली ट्री में कोई भी ऐसा कोई ख़ास खुश नहीं है। जो बेटियां भी हैं, अब जाके कोर्टनी की शादी हुई है और वो भी अब देखते हैं शुरुआत हुई है, आगे क्या होता है, क्योंकि इनकी लाइफ कितनी रियल है और कितनी फेक है कई बार ये भी समझ नहीं आता है। और ये भी एक बड़ी क्वालिटी होती है टॉक्सिक फेमिनिन्स की कि उनकी लाइफ जो होती है वो पूरी फेक होती है। वो इतना झूठ बोलती हैं, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, उनको खुद ही याद नहीं रहता कि परसों मैंने कहाँ पे क्या बोला था, कौन सी झूठ झूठी कहानी कहाँ सुनाई थी। तो अपनी कहानियाँ भी मिक्स कर देती है, अपनी बातें भी मिक्स कर देती हैं। जो सच बोलता है वो एक बारी जो बोलेगा उसी को दस बारी बोलेगा, आप चाहे उसे दस साल बाद वो बात पूछ लो, लेकिन झूठ बोलने वाले को अपनी खुद की कही हुई बातें याद नहीं रहेंगी, तो वो आज कुछ कहेगा और कल कुछ कहेगा और इसी तरह से बातें बदलता रहेगा या बदलती रहेगी। क्योंकि इस वक्त हम टॉक्सिक फेमिनिन्स की बात करें, टॉक्सिक मैस्कुलिन्स पे भी आएंगे। टॉक्सिक फेमिनिन्स के क्या-क्या ट्रेट्स हैं, आइए हम वो सारे ट्रेट्स देखते हैं। मैंने यहाँ पे लिख के रखे हैं। अगर ये सारे ट्रेट्स आपको किसी में नज़र आ रहे हैं तो आप समझ जाइए कि वो इंसान हंड्रेड परसेंट टॉक्सिक फेमिनिन की कैटेगरी में है। अगर कोई एक आधा ट्रेट या कुछ ट्रेट आपके अंदर भी आपको नज़र आते हैं और आप इस चीज़ को ओपनली एक्सेप्ट करते हो तो आप ऑटोमेटिकली उस टॉक्सिसिटी के लेवल से कम हो जाएंगे और दूर हो जाएंगे। और सुधारा भी उसी को जा सकता है दोस्तों जो ये सोचता है कि मुझ में कोई कमी है। अगर कोई इंसान कहे कि मुझ में कोई कमी ही नहीं है, मैं तो बिल्कुल परफेक्ट इंसान हूँ, एकदम ग्रेट हूँ, इम्पेकेबल हूँ, तो फिर आप ये बताइए कि उस इंसान में फिर आप कैसे कोई सुधार कर सकते हैं। सो, दोस्तों गूगल पे एक बहुत ही अच्छी तरीके से डेफिनेशन दी गई है टॉक्सिक फेमिनिन की। तो ऐसा नहीं होता कि टॉक्सिक फेमिनिन दिखने में बड़ी डरावनी सी होती है, जैसा कि टॉक्सिक वर्ड है। आपने ब्रिटनी स्पीयर्स का गाना भी सुना होगा टॉक्सिक, तो आप उसमें देखिए ब्रिटनी स्पीयर्स भी कितनी अट्रैक्टिव लग रही है। तो यूजुअली टॉक्सिक फेमिनिन बहुत अट्रैक्टिव होती है। टॉक्सिक फेमिनिन वैसी नहीं होती जैसे कई लोग सोचते हैं टॉक्सिक शब्द की वजह से। सो, ज़रा सुनते हैं कि गूगल क्या कहता है, और ये मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप सबके साथ शेयर करूं and then I will explain it as well. So let's listen.
विषाक्त स्त्रीत्व पितृसत्तात्मक समाजों में सशर्त मूल्य प्राप्त करने के लिए लिंग बाइनरी के पालन को संदर्भित करता है। यह एक अवधारणा है जो महिलाओं को सहकारी, निष्क्रिय, यौन रूप से विनम्र, सौम्य और पुरुषों को प्रसन्न करते हुए शारीरिक सुंदरता से अपना मूल्य प्राप्त करने के लिए प्रतिबंधित करती है।
This is toxic feminine. इसे एक बार इंग्लिश में भी सुन लेते हैं just in case.
According to Verywell Mind, toxic femininity refers to the adherence to the gender binary in order to receive conditional value in patriarchal societies. It is a concept that restricts women to being cooperative, passive, sexually submissive, gentle, and deriving their value from physical beauty while being pleasing to men.
One of the biggest important point over there is, जो कि लास्ट पॉइंट है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी पुरुष अगर बहुत ज़्यादा पेट्रियार्कल होगा तो वो हंड्रेड परसेंट बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग भी होगा, और वो यही चाहेगा कि जो भी नारी उसके साथ, जो भी उसकी गर्लफ्रेंड वाइफ है, वो बहुत ज़्यादा सबमिसिव रहे। और यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग लाइन लिखी गई कि deriving their value from physical beauty while being pleasing to man. तो आपकी कोई और वैल्यू ही नहीं है सुंदरता के अलावा, शक्ल के अलावा या मेकअप के अलावा। और ये किसी ने नहीं कहा कि आप मेकअप नहीं कर सकते। आपकी वैल्यू सिर्फ, सिर्फ शक्ल से नहीं है, आपकी वैल्यू आपकी नॉलेज से भी हो सकती है, आपकी वैल्यू आपकी क्वालिफिकेशन से हो सकती है, आपकी एजुकेशन से हो सकती है, आपके वर्क एक्सपीरियंस से हो सकती है, या इन जनरल आपकी वैल्यू आपके कॉन्फिडेंस की वजह से भी हो सकती है। तो अधिकतर पेट्रियार्कल सोसाइटीज़ में यही देखा गया है कि नारी की कोई एज सच वैल्यू नहीं है। इवन अगर वो बहुत पढ़ लिख भी जाती है तो at the end of the day उसको ये कहा जाता है कि अब इसे और पढ़ा लिखा लड़का मिलेगा, या इसको और कमाने वाला लड़का मिलेगा, या और अच्छी फैमिली मिलेगी, क्योंकि इतना पढ़ लिख गई है। तो इतनी मेहनत करी उसने, इतना करियर बनाया, इतनी पढ़ाई लिखाई करी, इतनी डिग्रीज हासिल करी, माता पिता ने इतने पैसे खर्च किए, और अंत में क्या है उसका धर्म और कर्म कि वो शादी कर ले और बच्चे पैदा करे। अब मैं ये नहीं कह रही कि अब सारी जितनी भी लड़कियां फैमिली बनाना चाहती वो गलत है, ये वो भी नहीं है। जो भी करना आप करिए, आपको फैमिली बनानी है आप बनाइए, आपको प्यार करना है आप करिए, आपको जॉब करनी है आप करिए, आपको पढ़ाई करनी है आप करिए, और जैसे ट्विन फ्लेम वर्ल्ड में होता है इनर वर्क करिए, जो करना है करिए, अपने पैरों पे खड़े होके करिए, सशक्त होके करिए और बिना किसी को प्लीज़ करे करिए। ये जो हमने बोला अभी जेंटल एंड you know बोलने में जेंटल और बड़ी स्वीट, इसके बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा था कि टॉक्सिक फेमिनिन बहुत मीठी मीठी बातें करती हैं। जैसे आपका एक अग्निपथ मूवी में एक आइलैंड था मांडवा, तो उसमें कांचा चीना था। तो टॉक्सिक फेमिनिन्स कांचा चीनी होती हैं क्योंकि वो चीनी में घोल घोल के बातें करती हैं। और जो डिवाइन फेमिनिन होती है उसका कोई ऐसा एजेंडा नहीं होता, वो नमक जैसी खारी बातें भी कर सकती है, खारी बातें भी कर सकती है, मीठी बातें भी कर सकती है, depending on whatever is required. Context क्या है, अगर कॉन्टेक्स्ट आपको किसी बच्चे से बात करनी है, उसको समझाना है तो आप प्यार से बात करोगे, एक बेजुबान जानवर से बात करोगे तो प्यार से बात करोगे, कोई ऐसा होगा डिज़र्व करता होगा जो आप उससे प्यार से बात करो तो आप करोगे। लेकिन मान लो कोई बच्चा ही शैतानी कर रहा है तो आप उससे कैसे बात करोगे, हर वक्त तो प्यार से बात नहीं करोगे। या आप किसी मीटिंग में जा रहे हो तो वहाँ थोड़े ना आप हाय गाइस आप लोग कैसे हैं, आपका दिन कैसा है, प्लीज़ अपनी सीट लीजिए। और ये सूट कहाँ करता है एयर हॉस्टेसेस को, क्योंकि उन्हें वहाँ पे यही काम करना है, अपनी फिजिकल ब्यूटी से अपनी फाइनेंशियल जनरेशन जो भी पैसे हैं वो करना है। तो टॉक्सिक फेमिनिन क्या करती है, वो हर वक्त ही ऐसे बात करती रहती है, क्योंकि उसको लगता है कि अगर वो ऐसे बात नहीं करेगी आप काइली जेनर को देखिए, कार्दाशियंस का तो एग्जाम्पल बेस्ट है। वो चाहे कुछ भी अजीबो गरीब चीज़ें कर रही होती है, लेकिन बोलती बहुत प्यार से हैं सबकी सब। वो कभी एकदम फॉर्म में आके नहीं बोलती, you know, एक धाकड़ महिला की तरह नहीं बोलती, एक झांसी की रानी उनमें आपको कभी दिखाई नहीं देगी, क्योंकि वो डेवलप ही नहीं कर सकती वो चीज़। उनकी सारी जो इनकम जनरेशन हो रही है वो शारीरिक सौंदर्यता से ही हो रही है, और वो भी उनकी असली नहीं होती है। वो भी plastic surgery, liposuction, Botox, lip fillers, हर तरह की चीज़ों की वजह से हो रही है। उनकी नेचुरल, वो भगवान की दी हुई उनकी ब्यूटी नहीं है। और आजकल के ज़माने में तो बहुत ही कम लोग हैं जो बिल्कुल भगवान की दी हुई ब्यूटी पे चले, वरना फिर तो कोई लड़की पार्लर जाएगी नहीं, अपर लिप्स भी नहीं करवाएगी, अपनी मूछें रिमूव नहीं करवाएगी। लोगों को इस संसार में जीना भी है, हम मंक्स तो बने नहीं अभी, अभी हमने इस संसार को छोड़ा नहीं है। हमें शायद हाउस होल्डर के रोल में रह के ही ये सारे काम करने हैं, कर्म योग करना है। ये जॉब भी करो, अपनी पढ़ाई लिखाई भी करो, लेकिन आप अपनी योग साधना, अपनी तपस्या जारी रखो, अपना पेनेंस करते रहो इन सिंपल वर्ड्स। तो टॉक्सिक फेमिनिन्स की ज़िंदगी में कोई पेनेंस नहीं होता, कोई इनर वर्क नहीं होता, इनर का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, सिर्फ आउटर ही आउटर का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। मीठी चीज़ों में हमेशा कीड़े लगते हैं, नमक में कभी कीड़े नहीं लगते। तो इसलिए नमक जैसी बातें करने वालों के साथ आप रहिए, उनके साथ घूमिए। जो ये चापलूसी करते हैं, जो हमेशा लल्लो चप्पो करते हैं, ये कभी भी पार्टी बदल सकते हैं। ये आज इधर होते हैं, आज उधर हो जाते हैं, और आखिर में इनके साथ वही होता है कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, ना ये घर के रह पाते हैं ना ये घाट के रह पाते हैं। टॉक्सिक फेमिनिन के साथ हमेशा ये होता है कि पूरी ज़िंदगी वो खुद को सिक्योर करने में ही निकाल देती हैं। And based on what beauty, body. अब एक टाइम तो ऐसा आएगा ही ना कि जब ब्यूटी और बॉडी नहीं रहेगी तो फिर वो अपनी किसी बेटियों को, अपने ही फैमिली की लड़कियों को ट्रेन करेगी कि भाई इसकी ब्यूटी और बॉडी तो चलती रहे, मेरा बिजनेस भी चलता रहेगा। तो ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा कि टॉक्सिक फेमिनिन्स को आपसे क्या चाहिए, आपसे उनको प्रॉब्लम होएगी। कहीं भी आप एक डिवाइन फेमिनिन को खड़ा कर दो, उसके चारों तरफ जितनी भी टॉक्सिक फेमिनिन्स होंगी सबको उससे दिक्कत आएगी, आएगी ही आएगी। क्यों? क्योंकि एक एनर्जी है ये जो उनको ट्रिगर करती है, जिससे वो इरिटेट होती है कि यार ये क्यों इतना फ्री होके घूम रही है, ये क्यों इतना खुश होके जी रही है अपनी ज़िंदगी, ये क्यों अपनी लाइफ अपने हिसाब से जिए, हम यहाँ पे इतनी मेहनत कर रहे हैं, हम यहाँ पे इतनी लल्लो चप्पो कर रहे हैं, हम इतने यहाँ पे मक्खन पोलसन लगाते हैं लोगों को, हम इतनी चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं, हमको इतना बना बना के चलना पड़ता है कि हमें बॉयकॉट ना कर दिया जाए, और ये देखो महारानी अपने तेवर दिखा रही हैं हर जगह पे। तो भले ही वो तेवर ना भी दिखा रही हो, भले ही वो अपनी लाइफ ही जी रही हो, लाइफ स्टाइल ही जी रही हो, और शायद उसकी पेरीफ्री में टॉक्सिक फेमिनिन्स की कोई जगह भी नहीं होगी, उसको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा टॉक्सिक फेमिनिन्स से। टॉक्सिक फेमिनिन्स की पावर ही तब तक होती है जब तक आप उन पे ध्यान दो। जब आप उन पे ध्यान ही नहीं दोगे तो उनको कोई एनर्जी नहीं मिलेगी। उनको आपकी एनर्जी चाहिए दोस्तों, क्योंकि उनकी खुद की एनर्जी नहीं होती है, वो अपनी एनर्जी आध्यात्मिकता से जनरेट नहीं कर सकती, इसीलिए इतना शोर मचाती हैं, इसीलिए इतना अटेंशन सीकिंग हरकतें करती है और बहुत इरिस्पॉन्सिबल भी होती है toxic feminines. As a mother बहुत इरिस्पॉन्सिबल होती है, उनके घर में बच्चे उनसे कभी खुश नहीं रह पाते, या अगर बच्चे खुश भी होते हैं, बच्चे बड़े इंडिपेंडेंट भी हो जाते हैं, तो बच्चों में एक दिक्कत हमेशा रहती है कि वो हमेशा उसी को फेवर करेगी जो ज़्यादा धन कमाता है या कमाती है। तो ये सारी टॉक्सिसिटीज़ हैं। और अगर कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आप पे कुछ चीज़ें टॉक्सिक हैं जो आपको अपब्रिंगिंग की वजह से मिली है या सोसाइटी की वजह से मिल गई हैं, तो आप उनको चेक कीजिए, चेकमेट कीजिए। और अगर आपको लगता है कि आप में टॉक्सिसिटी तो नहीं है लेकिन आपके चारों तरफ कुछ लोगों में टॉक्सिसिटी है, तो अपनी बाउंड्रीज़ बनाइए, उन पे ध्यान मत दीजिए, उन लोगों के साथ वक्त मत बिताइए अपना, उनसे बातें करना बंद कीजिए, क्योंकि अब उनसे जितनी भी अपनी बातें बताएंगे, आप तो सोच के बताएंगे प्यार मोहब्बत में कि हाँ यारी दोस्ती में, बट वो आपसे इतना जलेंगी तो वो नेगेटिविटी फैलाएंगी, वो आपको भी लो करेंगी, वो आपको हमेशा ऐसे फील कराएंगी कि आप उनके नीचे हो, आपको उनके नीचे रहना है, आप ऊपर कहाँ जा रहे हो, हेलो नीचे नीचे, you know that is their attitude. So toxic feminines की क्वालिटीज़ एक्चुअली बहुत हैं और कुछ कुछ क्वालिटीज़ ऐसी हैं जो कि आपको डिवाइन फेमिनिन में भी दिखेगी, जैसे जेंटलनेस, वार्मथ, कोऑपरेटिवनेस, मॉडेस्टी। लेकिन टॉक्सिक फेमिनिन जो होगी उनकी ह्यूमिलिटी, उनकी काइंडनेस, उनकी हेल्पफुल नेचर, उनका डिवोशन, उनकी स्वीटनेस, ये फेक होता है। डिवाइन फेमिनिन में ये एक्चुअली में होता है, वो एक्चुअली में जेंटल भी बन सकती है और दुर्गा भी। तभी तो कहते हैं ना कि वो सरस्वती भी है, वो दुर्गा भी है, वो देवी भी है, वो चंडी भी है, वो कुछ भी बन सकती है। अगर आपने उसका मूड ख़राब कर दिया या आपने उसके साथ बदतमीज़ी करी या फालतू में उसके साथ पंगे लिए बेकार के, तो फिर वो आपको चंडी बन के दिखा देगी दो सेकंड में। और अगर आपने उससे अच्छे से बात करी, प्यार दिखाया, ममता दिखाई, एक रियल लव दिखाया, अफेक्शन दिखाया, नो सेल्फिशनेस के साथ, नो ड्रामे के साथ या नो you know एक एजेंडा के बिना, तो वो आपको बहुत प्यार करके बहुत स्वीट आपके साथ रहेंगी, वो आपको बहुत सम्मान भी दे सकती है। और जो टॉक्सिक होती है वो तो बस एक्टिंग कर रही होती है, ये सब एवी ड्रामे होते हैं उनके। तो कैसे निकले इस टॉक्सिसिटी से? खुद से भी निकलना है कभी कभी, और किसी किसी केस में जब आपके आगे पीछे बहुत टॉक्सिक लोग हैं जो आपको अफेक्ट कर रहे हैं, तो आपको कैसे निकलना है। नंबर वन, जैसे मैंने कहा प्रैक्टिस, और नंबर टू ये भी मैं बोल चुकी हूँ लेकिन मैं रिपीट करती हूँ, independence. The more independent you are going to become, you will have more boundaries, you will not have codependent energies, वो टॉक्सिसिटी अपने आप आपकी ज़िंदगी से निकलती जाएगी। So you need to check yourself, and on this also you need to check yourself and checkmate the codependency and become an independent person. So on this note, I'm going to close this session. बहुत मज़ा आया इस टॉपिक पे बात करके और मुझे उम्मीद है कि आपको भी बड़ा मज़ा आया होगा इस टॉपिक के बारे में सुन के। आपके कोई भी क्वेश्चंस हो, आपके कोई भी थॉट्स हो, प्लीज़ शेयर कीजिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब लोग कोई सवाल ऐसा पूछते हैं जिससे पूरी कम्युनिटी की मदद हो सकती है, कितने सारे लोगों को हेल्प मिलेगी। जैसे ये टॉक्सिक फेमिनिन का क्वेश्चन भी मुझे आया था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। So I will see you soon. तो अभी के लिए अलविदा दोस्तों। One love and peace out and जय श्री राम।